हलो दोस्तों नमस्कार वेलकब तो इस अमेजिंग प्रेटफॉर्म टाप 10 क्लासिस और मैं हूँ बच्चो प्रजोल सिंग आपका कमिस्ट्री मेंटर तो आज बच्चो हम आपका देखेंगे कि बैंड सिध्धांत बच्चो क्या होता है देखिए यहाँ पहले से हीटिंग ल कि और क्या पढ़ा। बच्चो मोझे प पढ़ा अध्च्णब कू अध्चहले। ऊध्चौ क्या है अगर हम बात करें कि चालक, तो आपको पता होता है व्च्चो कि जिसमें विदु धारा का प्रभाह, जिसमें इरेक्टिस सिटी आसानी से भिरोह होले, बहले, और इसकी चालकता कितनी होती दस घाते चार से दस घाते साथ ओम इनवर्स और मेटर इनवर्स होती है और बच्चे जो कुछालक होता है जिसमें विद्धारा का प्रवाह नहीं होता जिसमें विद्धारा का प्रवाह नहीं होता उसे सों मेंटर सूंधा हर चालग क्या होता है जिसमें विद्धधारागा परव बहुत ही न्यून बहुत ही कम होता है उसे चालगता है दस घाते और मेटर इन्हों से बच्चों होती है तो इतनी चीज़े बच्चों हम आपकी पढ़ चुके थे तो अब कूचालक चालक कूचालक और अर्दचालक इन तीनों की व्याख्या करने के लिए बच्चों आपका क्या आया बैंड सिध्धांत क्या है बच्चों बैंड सिध्धांत क्या है तो आप कह सकते हैं बैंड सिध्धांत चालक कूचालक और अर्दचालक की व्याख्या करता है क्या करता बच्चो बैंडसिधानना चालक कू चालक और अर्थ-चालक की व्यांति बॉठ्ध करता, इतनी वात आई समझ में आपको आओ हम बैंडसिधान स्टार्ट करें तो यहां बच्चों आपका हेडिंग लगा ले एक है ऐका बैंड़सिधान था बैंड थीरी तो चो बैंड सिध्धान्त क्या है तो यहां बच्छों आपका लिख रहे हैं बैंड सिध्धान्त बैंड सिध्धान्त चालक चालक कूचालक तथा अर्द चालक की व्याख्या बैंड सिध्धान्त चालक की व्याख्या करता है क्या बच्छों इसनी बाते आपको समझ में आई तो आईे सबसे पहले अब बैंड सिध्धानकła basic points क्या ङाए उसो में सीखते है तो सबसे पहले आपको कच्छक होते हैं मतलब इसे परमाडू कच्छक भी क्या सकते हैं क्या होते हैं परमाड के पास क्या होंगे बच्छो आपके परमाडू कच्छक होंगे और यह परमाडू कच्छक यह परमाडू कच्छक बच्छो मिल करके क्या बनाएंगा आडवी कच्छक यह आडवी कच्छ से बनता बच्चों परमाडू से मिलकर बनता है और आपका यही परमाडू के पास क्या होता है कि परमाडू कच्छक होते हैं और यही परमाडू कच्छक सन्योजी बैंड, क्या बच्चो हो जाता आपका एक तो हो जाता क्या बच्चो सन्योजी बैंड अब बच्चो सन्योजी बैंड क्या होती ये समझे और एक होता बच्चो आपका चालन बैंड, क्या होता बच्चो चालन बैंड तो बच्चो संयोजी बैंड क्या होता है इसके बारे में अगर आपको बताएं तो देखे जब भी परवाड कच्छक मिलकर आड़ी कच्छक बनाएंगे तो बच्छो उन कच्छक में इलक्टान पाये जाते हैं क्या पाये जाते हैं और जिन कच्छकों में इलक्टान पाये ज कि हैं पाए जाते हैं नहीं भी पाए जाते तो चालन बैंड हम बात करें बच्छर युन पाहिए गें और इनके उरजा में क्या होता सबसे जादा उरज हुआंगी तो सबसे पहले संयों जी में लिखा थे पैसे इसे बाद में तो ज्यादा होगी हो अगर उर्जा की बात करें कि आप लिखेंगे बच्चा क्या उन्य वांड की उर्जा एज रडा उते कि से है और सइन्योजी पश्य Patch is कि इतनी बात है रोगों समझ मेनạo गेए अर्प । हम लेते हैं कि सबसे पहले बच्चो ठोस के परमाडू कच्छक आपस में मिलकर क्या बनाते बच्चो आडवी कच्छक क्या बनाते ये आपका आडवी कच्छक बनाते हैं क्या बनाते बच्चो आडवी कच्छक बनाते हैं और आडवी कच्छक आडवी कच्छक आपस में ब्यवस्तित होकर आड़ी कच्छक आपस में ब्यवस्तित होकर आड़ी कच्छक बच्छो आपस में ब्यवस्तित होकर क्या बनाते बच्छो उर्जा अस्थर बनाते हैं या तो इन्हें डारेक्टली वंकब बैंड लेग दे रहे आड़ी कर्षक आप्रास निर्माड करते हैं और बैंड कितने प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं कि अच्छा कौन-कौन होते हैं एक होता अच्छो क्या आपका चालन बैंड यही चीज बच्चों हमने आपको पर समझाया था अब बच्चों अब आपको लिख लिया अब बच्चों अब हम आपको बता दे कि आपका जो चालन होता है यह जौस्द अब करने के लिए रिक्टैंगे इस प्रकार से क्या दिखाate इस प्रयाब डिखा थीक दोनों बैंड इस सकते बच्चो चाहे आपका चालन बैंड हो चाहे आपका क्या हो सायोजी बैंड हो दोनों के इस प्रकार से हम क्या कर सकते बच्चो प्रदर्शित कर सकते हैं अगर इसमें भी लेक्टान दिखा सकते हैं इतनी बाते बच्चो समझ में आई आपको अब आम इसका explain करते हैं सबसे बहले बच्चो बात करते हैं हम आपका किसकी चालक के जिसकी बुच्छो चालक के तो आप बच्चो पढ़ चुके हैं इसके पहले के लेक्चर में चालक ऐसे ठोस होते हैं क्या बच्च चालक ऐसे ठोस होके हैं जbody घना नभी जिसमें यहां कि इसको अपके सामने लिखा और बनाया तो और हमने इसका नाम क्या लिखा शायूंजी बैंड अब अगर बच्छो आपके यहीं चालक होगा पता है किसके साथ mixing कर जाता है किसे साथ mixing कर जाता है किसके साथ बच्चों संयोजी बैंड के साथ और आपको पता है क्या पाए जाते हैं और यह नक्सार्ट मिखसिंग कर जाता है यह नुक्तराण आसानी से कहां जा सकते बच्चों कि इतनी बात है आई समन में आपको अब हम इसको लिखेंगे कैसे ये समझे बच्चो हम लिखेंगे क्या बच्चो चालक की व्याक्या करेंगे बच्चो कैसे चालक में ठोश चालकों में सयोजी बैंड और चालन बैंड एक दूसरे बच्चो क्या जाते हैं ईक्सिंग कर जाते हैं इसकोँ करते हैं अगर आपका सयूंजी और चालन बैन्ठ एक दूस्य अतिव्यापन कर गया तो कि ठोश चालकों में संयोजी बैंड और चालन बैंड क्या कर जाते हैं अतिव्यापन कर जाते हैं जिसके कारट संयोजी इलेक्टान के जिसके कारट संयोजी बैंड के इलेक्टान आसानी से कहां लिए जाते हैं चालन बैंड में चले जाते हैं जिससे विद्धार का प्रवाहसानी से होता है तो यही चीज लिख लिए जाए आईए लिखते हैं ठोस ठोस चालको में ठोस चालको में संयूजी बैंड और संयूजी बैंड और ठोस चालको में संयूजी बैंड और चालन बैंड क्या करते हैं बच्चों अतिवियापन कर लेते हैं अतिवियापन कर लेते हैं जिसके कारण जिसके कारण संयूजी बैंड में उपस्तित इलेक्ट्रान उपस्तित इलेक्ट्रान जिसके कारण संयूजी बैंड उपस्तित इलेक्ट्रान आसानी से किसे बच्च चले जाते हैं चालन बैंड में चालन बैंड में चले जाते हैं कांचो चालन बैंड में चले जाते हैं जिसके कारड क्या बच्चों जिसके कारड विद्धारा का प्रवा है आसानी से होता है क्या इतनी बाते आई बच्चो समझ में क्या इतनी बाते आई समझ में अगर आई बच्चो तो अब देखें मिसको बना लेते हैं चालन और सयोजी तो यह रहा बच्चो कौन सा बैंड यह सपोस्द करते हैं कौसा बैंड बच्चो आपका गयी है और यह अतिष्याकत किसे कर दिया आ आपका सजयो जिए किस Bच्चों सहीमिफ जिए अब अतिष्यापन कर लिए बच्चों इसके एलक्त्रांज अ आसानिस किसमे परेवेस कर जाएंगे इतनी बाते सब्सक्राइब एसका नाम क्या तो सजीवेंट क्या चैयूजी बैंट और इसका नाम क्या आच Вас चाल वेंट इसका नाम क्या अच्छो संयोंजी बैंड और इसका नाम क्या बच्छो चालन बैंड है क्या इतनी बाते बच्छो आपको समझ में आई क्या इतनी बाते बच्छो आपको समझ में आई अगर बच्चो आई होगी तो आई हम आपके दूसरी हेडिंग पर प्रॉशीट करते बढ़ते हैं चलिए बच्चो कुछ आलक क्या होता है आपने पढ़ रखा है कुछ आलक क्या होता है ऐसे ठोस जिसमें विद्दुधारा का प्रवाह न हो उसको हम क्या कहते कूछ आलक कहते क्या इतनी बाते आपको समझ में आ गई अगर आ गई तो आम इसको इसको इस्प्लेन करते हैं तो बच्चों आपको पता है कि हम बात कर रहे हैं किसका चालन बैंड की और बच्चा किसक आपको चालन बैंड की यह क्या अच्छा आपका चालन बैंड और यह बच्चों क्या आपका कि आपको क्या इतनी बाते सब्सक्राइब और बच्चों आपको सौरी सौरी माप कीजिए यहां पर गल्ती बच्चों कि यह होता अच्छा आपको संयोजी बैंड है और यह अच्छा चालन बैंड और आपको पता है बच्चों जो संयोजी बैंड होते हो किसे बढ़े होते हैं आपके इलेक्ट्रान से बढ़े होते हैं तो यह इलेक्ट्रान से भरे हैं लेकिन चालन बैंड में लेक्ट्रान न चालन बैंड क्योंकि बच्चों क्या चालन बैंड और संयों जी बैंड के बेश की दूरी क्या होती बच्चों ज्यादा होती है क्या होती ज्यादा होती है मतलब उर्जित उर्जा अंतराल बच्चों क्या होता है, मतलब बच्चों वर्जित उर्जा अंतराल बच्चों क्या होता है ज्यादा होता है, मतलब ज्यादा तो वर्जित उर्जा अंतराल बच्चों क्या होता है, ज्यादा होता है, सन्योजी बैंड और चालन बैंड की बीच की दूरी ज् यह मतलब वर्जित उर्जा अंतराल ज्यादा होता है अगर वर्जित उर्जा अंतराल ज्यादा होगा तो आपका जो ने योजी बैंड में लिक्तान है बच्चों वो चालन बैंड में नहीं जा पाएंगे जब नहीं जा पाएंगे तो विदुधार का प्रवा होगा नहीं हो यही लिखना है अच्छो क्या कुचालको में कुचालको में सन्यों जी बैंड कुचालको में सन्यों जी बैंड हुआ है के बीच की दूरी कुचालको में स्न्यों जी बैंड और चालन बैंड के बीच वरजित उर्जा अंत्राल के बीच के वरजित हुआ कि उर्जा अंत्राल जादा होता है कि क्या तवच्चों ज्यादा होता है जिसके कारड जिसके कारड संयोजी बैंड के इलेक्ट्रॉन संयोजी बैंड के इलेक्ट्रॉन जिसके कार्ड संयोजी बैंड के इलेक्ट्रॉन कि चालन बैंड में चालन बैंड में नहीं जा पाते हैं नहीं जा पाते हैं कि इसलिए कि इसलिए इसलिए कि इसमें विद्धारा का प्रवाह है इसलिए इसमें विद्धारा का प्रवाह है नहीं होता है कि इसके सिध्धान पर बैंड सिध्धान के अधार पर तो अगर बच्चों यह समझ में आई हो तो इसका आप बच्चों एक स्क्रीन साथ ले लिए अब बच्चों आपका बात करें अर्दिचालक अब सेमी कंड़क्टर के क्या हाले बच्चों इसमें विद्धारा का प्रवाह बहुत नियून होता है बहुत कम होता है ऐसा क्यों आओ इसको समझते हैं तो सबसे पहले बच्चों में आप आपका बना देते हैं क्या सईयोजी बैट है कि अच्चों आपका बना देते हैं कि अच्चों चालट मेंट है कि यह चालट मेंट है कि और प्टेलिक्टान कुसमें पाए जाते हैं कि सायोजी वैंड है अब अब देखें कि जो सहीजी बैंड है और चालन बैंड है उनकी बीच की जो गैपिंग है वर्जित उर्जा अंतराल के आप कम है कि नहीं ड़िवेशा कि कम तो है सचों जाते हैं लेकिन बहुत कम जाते हैं अब जो बहुत कम जाएंगे जचोंतों व्य क्विद्ध्धारा कई प्रवाहव कर में मुत बहुत न्यूपपनों नध्य daughter ऑर्द चालक में स्तैयोजी और चालक के बीच का वर्सीत अंतराद ऐता बहुत कम होता है और इसलिए कुछ सान्योजी बैंड से चालर बैंड में जाते हैं इसलिए जो आपकी एलेक्टिसिटी फ्लो होती बच्चों बहुत नियुन होती है इसी को लिखना है ना आई ये लिख लेते हैं कि अर्ध चालकों में क्या चो अर्ध चालकों में कि संयूजी बैंड कि वह चालन बैंड कि अर्ध चालकों में संयूजी बैंड वह चालन बैंड के बीच का वर्चित उर्जांत्राल वर्जित उर्जांत्राल बहुत कम होता है क्या था बच्चों बहुत कम होता है अब बच्चों क्या देखिए आप देख सकते बच्चों क्या है आपका वर्जित उर्जनतराल बच्चों क्या है बहुत कम है और बहुत कम होने के कारड कम होता है इसी कारड कुछ इलेक्ट्रॉन्स संयों जी बैंड से चालन बैंड में शड़े जाते हैं जाते हैं वचो ठीक में जाते हैं इसलिए विद्द्धारा का प्रवा है इसमें न्यून होता है इसमें न्यून कम होता है तो इस अधारे बच्चो बैंड सिध्धान के अधार पर हमने तीनों बाते देख ली क्या चालक क्या ओते हैं और इसके अधारे बच्चो व्याख्या भी कर ली अगर बच्चो आई है इसे आप जरूर्णि अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो इसको बच्चो आप सस्क्राइब कीजिए और अपने दोसनें बच्चो शेयर कीजिए मिलते हैं बच्चों हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक क्लिए बच्चों जय हिंद और जय भारत